Hello student, ये हमारा corporate accounting का third lecture है इस lecture में हम accounting of issue of debenture के बारे में पढ़ेंगे मैंने issue of debenture के बारे में आपको introduction और इसकी characteristics और इसके types और ये share से किस तरह different है ये मैंने आपको समझा दिया है अब हम इसकी accounting के बारे में पढ़ेंगे accounting में की debenture कैसे issue किये जाते है और इसकी company की books में कैसे entries की जाती है उसके बारे में अभी हम discuss करेंगे debenture बिलकुल वैसे ही issue किये जाते है जैसे की share issue किये जाते है बस इनके terms थोड़े से क्या हो जाते है चेंज हो जाते है जैसे अपन share issue करते हैं तो हमें prospectus issue करना पड़ता है और prospectus issue करने के बाद में हम share की amount को पूरा एक साथ में या फिर installment में ले सकते हैं और जब भी इनकी amount installment में due होती है तो वो installment कैसे बनेगी application, allotment, first call and final call ठीक है तो बिलकुल exact वो ही manner किसके लिए use करेंगे डिबेंचर के लिए use करेंगे बस इनका difference थोड़ा सा terms में change हो जाएगा अब जैसे कि मैं आपको बजाते हूं application, allotment, first call and final call यह बिलकुल वैसे ही होंगे जैसे कि shares में होते हैं बस अब different यह है कि जब हम share issue करते हैं तो application की entry क्या करते हैं bank account debit to share application ठीक है यह entry हम क्या करते हैं share के time पर करते हैं अब हम debenture के time पर क्या entry करेंगे same ऐसे ही bank account debit to इस बार share application नहीं लिखेंगे इस बार क्या लिखेंगे debenture application लिखेंगे ठीक है तो यह debenture application तो बिल्कुल आपने देखा कि वैसे ही बिल्कुल entry होती है जैसे किस में होती है share में होती है ठीक है अब मैं आपको इसके एक table के थुरू पूरा बता देती हूं कि जहां पर हम share application, share allotment, first call और final call ऐसा लिखते हैं उसकी जगे हम लिखेंगे debenture application, allotment, first call, and final call यह हम इसमें नाम के जोड़ेंगे debenture application, allotment, debenture first call, debenture final call ठीक है यह बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे share के लिए होता है अब हम जो application की यह तो first entry है इसकी second entry क्या होती है share application account debit to share capital यह इसकी क्या होती है second entry होती है तो बहां पे तो हम क्या लिखते है share application account debit और two में क्या लिखते है share capital अब यहां पे हम क्या लिखेंगे debenture application account debit two में क्या लिखेंगे share capital नहीं देखेंगे हम क्या लिखेंगे to match कैसे देखो जैसे में यहाँ पर लिख रही हूं share capital मतलब जहां जहां वर share capital use हुआ रहा है वहां पर वर्ला यूज होगा only debenture समझ में आ गया अब यह तो वह हो गया अब भबन बात करतें discount की जब हम discount पर share issue करते हैं तब हम क्या करते हैं discount on issue of debenture ठीक है यह लिखते हैं अपन जब भी share discount पर issue करते है discount on issue of share अब अपन debenture issue करते हैं तो debenture में क्या लिखेंगे discount on issue of debenture ठीक है तो यह changes है इन दोनों में issue करने में तो बिल्कुल exactly वही manner वही way यूज किया जाएगा जो किसके लिए यूज करते हैं share के लिए यूज करते हैं ठीक है अब आपको यह भी बात ध्यान रखने होगी कि हम जो debenture word लिखते हैं उसके आगे debenture का जो भी percentage इंट्रेस्ट का हो वह भी उसके साथ में लिखा जाते हैं ठीक है अब यह तो बात हो गई entries की अब इसके अलबावा entry में बहुत सारी चीज़ा आती है जैसे आपके दिमाग में आ रहा होगा कि मैं फॉर्स्ट को यह call scenario कॉल से एडवांस इनका क्या करेंगे यह वह वाली ंट्रीपी होती है इसके अंदर हाजी बिल्कुल वह वाली entry इसके अंदर होती है मतलब जो call scenario वारियर जो कॉलसे एडवांस वह इसमें भी एज इस वैसे ही ट्रीट होंगे जैसे कि किसमें होते हैं शियर में होते हैं ठीक है अब मैं आपको समझाती हूं बिल्कुल कि वह कैसे होंगे ट्रीटमेंट रूंका जैसे supposedly आपको क्या मिलती है calls in advance मिलती है तो हम उसकी entry क्या करते है bank account debit to calls in advance करते की नहीं करते तो अपन इसमें भी बिल्फुल exactly वह एंट्री करेंगे bank account debit to calls in advance ठीक है और calls in area के क्या entry करते है calls in area account debit to share call share call की जगे अब यहां पर अपन क्या कर देंगे debenture call Cham wicked авいき यह एरियर अलोडमेंट के साब में भी हो सकता है यह एरियर फस्ट कॉल के साथ में भी हो सकता है और यह वाला area aपने final कॉल के साथ में भी हो सकता है तो मतलब कहनेगतं मतलब यह है कि और ये बीच में करने सीखा है तो बिलको ये एंट्री के बीच में जैसे की हमेशा होते हैं तो यह दोनों तो हो गए नया बात को है सिक्योरिटीज प्रीमियम अपन शिएर प्रीमियम प्रीमियम पे इस्व कर सकते हैं और." कर सकता है यहीं तरह debenture भी प्रीमयम पर इशु कर सकते हैं वा प्रीमियम भी बिल्कुल बैसे होगा जैसे 100 ょई दस रुपय का प्रीमियम प्रीमियंगे आफीे का प्रीमियम है था बिलकुल एग्सक्ति ने उस उसका से क्लिया इस 먼저 यॉसक्य जियल ॹिन्यां टॉप होगी उसमें कोई चेंज़ नहीं होगा तो एक्ड़ी में कहां मिलते हैं इसको एंट्री में कहां पर तो क्रेंटिक शो कर देंगे ठीक है तो यह आपके क्या है अकाउंटिंग ऑफ इशू ऑफ डिवेंचर है मतलब समझ में आ गया बिल्कुल शेयर की तरह है इसमें कोई नया बिल्कुल application allotment first call final call वैसे यह एंट्री होगी जैसे शेयर में होती है calls in area and calls in advance भी बिल्कुल वैसे ही एडजस्ट होंगे जैसे की शेयर में होते हैं और रही बाद security premium की तो security premium का नाम security premium ही रहेगा और ये भी वैसे ही एडजस्ट होगा जैसे की हमेशा होता है ठीक है तो अब आपको accounting of issue of debenture समझ में आगया होगा अब इससे related जो practical question है वो अपन next lecture में करें